सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पा सके लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो सैमसंग ने फाइनली OneUI 3 का जो फर्स्ट लुक है वो रिवील कर दिया है और काफ़ी सारे नए इम्प्रूवमेंट्स और फीचर्स इसमें किए गए हैं OneUI 3 में। तो आज की इस वीडियो को पूरा देखिएगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसा है OneUI 3, क्या कुछ नए फीचर्स और इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं, तो सब कुछ मैं डिटेल में आज की इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 40 लाइक, 40 लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं tech Dost piyush. तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करें नोटिफिकेशन पैनल की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन पैनल को पूरी तरीके से कस्टमाइज कर दिया गया है दोस्तों। जो मीडिया एंड डिवाइसेस का जो फीचर है वो ऊपर की तरफ कर दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से है नोटिफिकेशन OneUI 3.0 का। ये पूरी तरीके से तो चेंज नहीं किया गया है, लेकिन कुछ चेंजेस किए गए हैं। जैसे वन you आई था तो उसमें नोटिफिकेशन पैनल को न्यू दिया गया था, लेकिन OneUI 2 में उसे कस्टमाइज कर दिया गया। उसी तरीके से OneUI 3 में सैमसंग ने जो नोटिफिकेशन पैनल है उसे कस्टमाइज कर दिया गया है और भी बेहतर कर दिया है। बात करें अगले फीचर की, तो जो म्यूजिक प्लेयर होता है उसको सैमसंग ने यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन साइड में ऊपर की तरफ कर दिया गया है, जहाँ पे ब्लूटूथ साउंड जो मोबाइल डाटा का ऑप्शन रहता है वहीं पर आप म्यूजिक भी प्ले कर सकते हैं। ये Android 11 का फीचर है, लेकिन सैमसंग ने इसे अच्छी तरीके से कस्टमाइज करके OneUI 3 में इंक्लूड किया है। बात करें अगले फीचर की, तो जो सेटिंग का जो यूआई है उसे सैमसंग ने चेंज कर दिया है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ चेंज किया है। जैसे वन you आई था तो उसमें नया आपको सेटिंग का यूआई देखने को मिलता था और OneUI 2 में उसे इम्प्रूव कर दिया, साथ में आपको नए फीचर्स भी इंक्लूड किए थे। इसी तरीके से OneUI 3 में भी आपको और भी ज़्यादा इम्प्रूव और कस्टमाइज कर दिया गया है। साथ में जो वॉल्यूम पैनल है उसे भी सैमसंग ने कस्टमाइज कर दिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सेटिंग में ही। अगला फीचर है कॉल बैकग्राउंड को लेकर। तो आप OneUI 3 में कॉल का जो बैकग्राउंड है, कॉल स्क्रीन है, उसे कस्टमाइज कर सकते हैं और काफ़ी सारे लेआउट और नए फीचर्स आपको मिल जाते हैं, जिससे आप जो कॉल स्क्रीन है उसे कस्टमाइज कर सकते हैं और भी बेहतर तरीके से। अगला फीचर है सैमसंग इंटरनेट के ऐप में। तो यहाँ पे आप जो स्टेटस बार होता है उसे आप हाइड कर सकते हैं, जिससे आप अगर ब्राउजिंग कर रहे हैं तो आप और भी बेहतर तरीके से कर सकते हैं। साथ में आपको जो सैमसंग इंटरनेट ऐप है, आप जो उसका लेआउट है उसे भी कस्टमाइज कर सकते हैं। तो इस पे मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए उस वीडियो को देख लीजिए। अगला फीचर है कॉलिंग लेआउट। तो मान लीजिए आप यूट्यूब चला रहे हैं, कोई वीडियो देख रहे हैं, तो आपके डिवाइस में कॉल आ जाती है, तो आप उस जो कॉल है वो आप मिनी पॉपअप या फिर पॉपअप या फिर फुल स्क्रीन रखते थे, लेकिन OneUI 3 में और भी ज़्यादा लेआउट आपको देखने को मिल जाते हैं ज़्यादा फीचर्स के साथ। साथ में आपको काफ़ी सारे नए फीचर्स और इम्प्रूवमेंट्स देखने को मिल जाते हैं, तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। इसका पार्ट 2 भी आएगा, क्योंकि काफ़ी सारे नए फीचर्स और इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं, लेकिन जो यूआई है उसे सैमसंग ने चेंज नहीं किया है। जो यूआई है उसे सैमसंग ने हल्का सा कस्टमाइज कर दिया है, लेकिन आपको पूरी तरीके से नया यूज़र इंटरफेस देखने को नहीं मिलता है। तो इसका पार्ट 2 भी आएगा, मैं बहुत जल्द अपलोड कर दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो यही था आज की इस वीडियो में, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल पे नया है तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।